Hello friends, welcome to GABS CLASSES. दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम दो टॉपिक करेंगे, Selection and Projection का। ठीक है, तो क्या करेंगे हम इस वीडियो में, Selection and Projection. बहुत ही आसान कंसेप्ट है Selection and Projection. ठीक है, this is one of the most easiest topic और बच्चों को समझ नहीं आता, लेकिन GABS CLASSES के स्टूडेंट चैंपियन होते हैं, जैसे कि इस वीडियो के बाद आप भी होने वाले हो। Selection and Projection, इसको समझाने के लिए आपको किसका कंसेप्ट आना चाहिए, एसक्यूएल कमांड, सेलेक्ट वाली कमांड आनी चाहिए। ठीक है, तो वो मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, उम्मीद रखूंगा आपने इस एसक्यूएल की वीडियोस देख रखी होगी और सेलेक्ट कमांड आपको आती होगी। तो ये टॉपिक Selection and Projection ऐसे मान के चलो डीबीएमएस से रिलेटेड है या फिर एसक्यूएल से रिलेटेड है, राइट। सिलेक्शन जो होता है और प्रोजेक्शन जो होता है इसको रिप्रेजेंट हम करते हैं मैथमेटिकल फॉर्म में, यानी कि Selection and Projection कहने को तो, एक्सप्लेन करने को तो मैं एसक्यूएल और डीबीएमएस के रिस्पेक्ट में करूंगा। DBMS is database management system. अगर मैं एसक्यूएल कह रहा हूं, डीबीएमएस कह रहा हूं, तो आप मान के चलना सेम ही बात है। ठीक है, Selection and Projection जो है, ये जो पार्ट है, ये पार्ट है Relational Algebra का। किसका पार्ट है? Relational algebra. अब जैसे ही वर्ड आता है अलजेब्रा, ये किससे रिलेटेड होता है? ये होता है मैथ से रिलेटेड। तो घबराने की जरूरत नहीं है, सब समझ में आएगा। Relational Algebra का मतलब क्या हुआ इसके अंदर, एसक्यूएल के अंदर या डीबीएमएस के अंदर, अगर आपको किसी भी कमांड को, सेलेक्ट कमांड को, किसी भी नहीं करा, सेलेक्ट कमांड को रिप्रेजेंट करना है किस फॉर्म में? मैथमेटिकल फॉर्म में। अगर हम किसी भी कमांड को मैथमेटिकल फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं तो that is the part of Relational Algebra. यानी कि Selection and Projection में हम सेलेक्ट कमांड यूज करेंगे और उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे मैथमेटिकल फॉर्म में, तो वो क्या बन जाएगा? Relational Algebra का पार्ट बन जाएगा। ठीक है, बहुत इजी है समझ आने वाला, बहुत आसानी से समझ आएगा। अब ध्यान देना, सबसे पहले हम बात करेंगे सिलेक्शन की। किसकी बात करेंगे हम? सिलेक्शन की। ठीक है, अब मैंने क्या कहा, मैथमेटिकल फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे। मैथ्स के अंदर कुछ ये सिंबल होता है, बोलो किसका सिंबल होता है, जल्दी बोलो, सिग्मा का। ये किसका सिंबल होता है? सिग्मा का। सिग्मा किससे स्टार्ट हो रहा है? एस से। सिलेक्शन किससे स्टार्ट हो रहा है? एस से। तो आपको याद रहेगा सिग्मा एस से स्टार्ट होता है, सिलेक्शन एस से स्टार्ट होता है, तो इसका मतलब सिलेक्शन का सिंबल क्या हो गया? Sigma, right. अब बात करेंगे प्रोजेक्शन की।
अभी लिखना नहीं, अभी ध्यान से सिर्फ समझते जाना। अब हम किसकी बात करेंगे? प्रोजेक्शन की। क्या सिलेक्शन खत्म हो गया? नहीं, अभी समझेंगे, वापस आएंगे। प्रोजेक्शन, प्रोजेक्शन जो वर्ड है किससे स्टार्ट हो रहा है? पी से। और हमें किससे रिप्रेजेंट करना है? Relational algebra. तो यानी कि मैथ्स की फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है। ये किसका साइन है? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, कमेंट में लिखो किसका साइन है। एक्सेलेंट, पाई का साइन है। देखूंगा किस किस बच्चे ने पाई लिखा हुआ है। तो ये किसका साइन है? पाई का। पाई वर्ड किससे स्टार्ट हो रहा है? पी से। प्रोजेक्शन किससे स्टार्ट हो रहा है? पी से। सिमिलरली सिलेक्शन किससे स्टार्ट हो रहा है? एस से। सिग्मा किससे स्टार्ट हो रहा है? एस से। तो सिंबल याद रहेगा, सिलेक्शन के लिए सिग्मा का, प्रोजेक्शन के लिए पाई का सिंबल। अब हम इन दोनों को समझेंगे, ठीक है। सिलेक्शन क्या होता है, प्रोजेक्शन क्या होता है, अब हम समझेंगे with the help of SQL command. Suppose करो मैंने लिखा select star from gaps where marks greater than 90, ठीक है। अब मैंने यहां पे क्या कमांड लिखी? Select star from gaps where marks greater than 90। इसका मतलब क्या हो गया? जो टेबल है गैप्स उससे सारा डेटा दो उन स्टूडेंट्स का जिसके मार्क्स 90 से ज्यादा हैं। सपोज करो टेबल के अंदर रोल नंबर है, नेम है, मार्क्स है, एज है, एड्रेस है। तो जैसे ही हमने स्टार लगाया इसका मतलब रोल नंबर चाहिए, नेम चाहिए, मार्क्स चाहिए, एज चाहिए, एड्रेस चाहिए, सारी चीजें चाहिए, लेकिन उनका जिनके क्या है मार्क्स 90 से ज्यादा है। तो यानी कि हमने कंडीशन लगाई है किसके ऊपर? रो के ऊपर, रो की वैल्यू के ऊपर। स्टार मतलब सारे कॉलम्स चाहिए। अब जब हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे Relational Algebra की फॉर्म में तो किसकी हेल्प लेंगे? सिलेक्शन की, यानी सिग्मा की। तो आप कैसे लिखोगे ध्यान से समझना। आप लगाओगे सिग्मा है, सिलेक्शन किससे होता है? सिग्मा का साइन। इस कमांड को आप रिप्रेजेंट करोगे कुछ ऐसे, सिग्मा लगाया, जो कंडीशन है उसको कहां लगा दोगे? सिग्मा के नीचे, यानी कि यहां पर नीचे लिखा मार्क्स ग्रेटर देन 90, ठीक है। यानी कि सिग्मा मतलब सारी इंफॉर्मेशन दो किसकी? उन स्टूडेंट्स के जिसके मार्क्स 90 से ज्यादा हैं। कहां से? टेबल का नाम लिखा हुआ ना गैप्स। तो आप क्या करोगे, सिग्मा के सामने मार्क्स के ऊपर मार्क्स ग्रेटर देन 90 थोड़ा सा नीचे लिखा हुआ है, इसके लेवल पे क्या लिख दोगे? टेबल का नाम, ठीक है। क्या लिख दिया हमने? टेबल का नाम ब्रैकेट में। यानी कि ये जो रिप्रेजेंट कर रहा है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है सिग्मा मतलब डेटा निकालो कहां से, टेबल गैप से, किसका, जिसके मार्क्स 90 से ज्यादा हैं। कौन सा डेटा? सारा data, roll number, name, marks, age, address, phone number, जो भी है सब टेबल से चाहिए हमें, लेकिन किसका चाहिए? जिसके मार्क्स 90 से ज्यादा हैं। तो यहां पर ये क्या हो गया हमारा सिलेक्शन। तो सिलेक्शन क्या कर रहा है? सिलेक्टेड रोज निकाल रहा है। सिलेक्शन क्या कर रहा है? सिलेक्टेड रोज निकाल रहा है। वो मैं डेफिनेशन अभी लिखवाऊंगा, ठीक है। अब आते हैं हम पाई पर, प्रोजेक्शन।
इसको समझाने के लिए फिर लेते हैं हम एक एग्जांपल। हमने लिखा select roll number comma name, sorry roll number comma name from table का नाम गैप्स। यानी कि जब हम ये कमांड लिखेंगे तो क्या करेगा, रोल नंबर शो करेगा, नेम शो करेगा, किस टेबल से, गैप्स वाले टेबल से। अब अगर हमें इसको रिप्रेजेंट करना है किससे, Relational Algebra, तो कौन सा कंसेप्ट यूज करेंगे, प्रोजेक्शन। क्यों? क्योंकि यहां पर सेलेक्टेड कॉलम्स हैं, सेलेक्टेड क्या है, कॉलम्स हैं, तो कौन सा यूज करेंगे हम, प्रोजेक्शन। प्रोजेक्शन के लिए किसका सिंबल, पाई का सिंबल। तो कैसे लिख देंगे हम, कुछ ऐसे लिख देंगे पाई, ठीक है। दोबारा बना लेते हैं एक बार। तो क्या लिखा, पाई, इसके नीचे पाई के नीचे जो जो कॉलम्स के नाम है दैट इज रोल नंबर और नेम, तो नीचे लिख दिया रोल नंबर कॉमा नेम और साथ में टेबल का नाम देना है। तो पाई के सामने रोल नंबर और नेम से ऊपर ब्रैकेट में क्या लिख देंगे, टेबल का नाम क्या है, गैप्स, तो यहां लिख दिया हमने गैप्स, ठीक है। बेसिकली ये कंसेप्ट हो गया किसका, पाई का। तो जब एग्जाम में आए, वैसे तो मैं भी डेफिनेशन लिखवाऊंगा, अगर आपको समझ नहीं आए डेफिनेशन भूल जाओ, वैसे तो ऐसा होगा नहीं, गैप से जो बच्चे पढ़ते हैं उनको याद हो जाती है, अगर भूल जाओ तो आप इसको एक्सप्लेन कर देना। ये लिखना कहना, in this the information of all the students whose roll number is whose marks is greater than 90 will be displayed from the table gaps, या will be uh, retrieved, will be retrieved from the table gaps. यहां पे in this projection में क्या हो गया, in this roll number and name will be retrieved from the table gaps. तो ये क्या हो गया हमारा नॉर्मल Selection and Projection. अब क्वेश्चन आता है डेफिनेशन क्या लिखेंगे, तो डेफिनेशन समझते हैं। पहले आप ये लिख लो, फिर मैं डेफिनेशन पे आऊंगा, ठीक है। ये प्रोजेक्शन का हो गया। अब आते हैं हम डेफिनेशन पे।
देना, दोबारा से आके GABS CLASSES के नोट्स जरूर परचेज करना। बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर आप बीच में बार-बार क्यों बोलते हो, एक बार बोल दिया बहुत है। दोस्तों हमारा काम है हम आपको बार-बार सही एडवाइस दे, फॉलो करना या नहीं करना आपकी मर्जी है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में नंबर मेंशन है, आप कॉल करना चाहो कॉल भी कर सकते हो, व्हाट्सएप भी कर सकते हो। जनरली हम कॉल कम ही अटेंड करते हैं, आप व्हाट्सएप करो, व्हाट्सएप पे सारी इन्फॉर्मेशन आएगी, बाकी सारी इन्फॉर्मेशन कितने चार्जेस हैं, कैसे पे कर सकते हो, कैसे नोट्स मिलेगा, सब डिस्क्रिप्शन में मेंशन।
अब आते हैं हम डेफिनेशन पे। सिलेक्शन, सिलेक्शन का मतलब सिग्मा। ये क्या कर रहा था, एक बार वापस दिखा देता हूं। इसने क्या करा, ये शो कर रहा है सेलेक्ट स्टार, यानी सारे कॉलम्स, लेकिन किसके, उनके जिनके मार्क्स 90 से ऊपर है, यानी कि सेलेक्टेड रोज। तो सिलेक्शन क्या होगा, ध्यान से समझो, सिलेक्शन क्या है, it is used, it is used to retrieve particular tuples, particular rows या फिर टपल्स, रोज का दूसरा नाम टपल्स, ब्रैकेट में टपल्स लेते हैं, from the relation, from the relation, relation का मतलब टेबल। और GABS CLASSES के नोट्स जरूर ले लेना अगर नहीं लिए तो। From the relation based on, based on particular condition, based on particular या फिर स्पेसिफाइड कंडीशन लिख दो, या particular, based on particular condition, better है स्पेसिफाइड लिख दो, ठीक है। तो इसकी जगह हम क्या लिखते हैं, बेस्ड ऑन स्पेसिफाइड कंडीशन। जो भी आप कंडीशन स्पेसिफाई करोगे उसके बेसिस के ऊपर रोज आ जाएगा, ठीक है। This is called as selection. अब आएंगे हम किस पे, प्रोजेक्शन पे। तो नेक्स्ट इज प्रोजेक्शन। प्रोजेक्शन किससे डिनोट होता है, जल्दी बोलो। वेरी गुड, पाई से। तो ये क्या कर रहा था, पर्टिकुलर कॉलम्स दिखा रहा था। It is used, it is used to retrieve particular columns, particular columns from the relation. किससे, रिलेशन से, ठीक है। एग्जाम्पल जरूर देना, कौन सा एग्जाम्पल, ये जो दोनों लिखे हैं हमने, ये मत लिख कर आना, ये आपको समझाया है, सिर्फ ये लिखना प्रोजेक्शन में और सिलेक्शन के अंदर ये लिख देना, ठीक है। तो ये यहां तक क्लियर, हमने क्या सीख लिया, Selection and Projection. दोस्तों SQL and DBMS is very very easy, SQL बहुत आसान है। और साथ साथ में अगर आप सारे कोर्सेज हमसे सीखना चाहते हो, जो जो आपके कोर्सेज हैं या जो हम पढ़ाते हैं, तो उसके हमारे प्रीमियम कोर्सेज भी हैं, उनके लिए अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो नंबर फ्लैश हो रहा है, कॉल कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching the video of GABS CLASSES.